हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल ग्रहणी गार्डन ब्लॉग्स में। और दोस्तों, ये बहुत ही टेस्टी दिख रही है हमारी methi ki bhaji, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें डाली है जो मैं आज आप लोगों को शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि बहुत ही टेस्टी दिख रही है दोस्तों। खाने में, खाने का ही मन होता है, मतलब इतनी अच्छी दिख रही है और एकदम खिली खिली हमारी बनी है। तो ऐसे भाजी बनाने के लिए चलिए हम लोग देखते हैं कि कैसे बनती है। मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम मेथी ला ली है, मार्केट से ही लाना होता है हमें, क्योंकि हमारे घर में तो होती नहीं है, तो हमें मार्केट से ही ताज़ी ताज़ी मेथी देखकर लाना होता है। तो बस मैंने ताज़ी ताज़ी मेथी देखकर लाई है और बहुत ही टेस्टी दिख रही है, लेकिन इसमें थोड़े डंठल रहते हैं ज़्यादा, तो उसे भी हमें बहुत आसान तरीके से तोड़ लेना है, क्योंकि आ, methi ki bhaji मतलब एक एक डंठल तोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए बस सारे डंठलों को हम लोग मतलब एक एक डंठल को इकट्ठा कर लेना और एक साथ में तोड़ लेना। दोस्तों ढाई सौ ग्राम मेथी ना दस मिनट भी नहीं लगेगा और आपकी टूटकर रेडी हो जाएगी। तो बस इसी प्रकार से मेरी सारी भाजी टूटकर रेडी हो चुकी है और मैंने काट पीट कर इसे धुलने के लिए रख दिया है, क्योंकि मुझे बनाना है कल, आज नहीं बनाना है दोस्तों। लेकिन फिर भी कल बनाने के लिए मैंने एक दिन पहले ही इसकी सारी तैयारी कर ली है, क्योंकि एक दिन पहले भाजी बनाने के लिए सारी तैयारी करने का भी बहुत बड़ा सीक्रेट होता है दोस्तों। अगर तुरंत भाजी काट पीट कर अगर हम लोग बना रहे हैं तो एकदम उसमें गीलापन रहता है, और सूखापन लाने के लिए हमें एक दिन पहले ही इसे पानी छनने के लिए रख देना है और उसमें हमें बहुत ही सिंपल मसाले मिलाना है दोस्तों, क्योंकि जो भाजियाँ कोई भी होती है ना, चने की हो या चौलाई की हो और भी दूसरी जो भाजियाँ होती है, बस उसमें हमें इसी प्रकार से सारी चीज़ें तैयार करके रख लेना है। और अब चलते हम लोग गैस की तरफ। तो बस मैंने एक चम्मच तेल डाला है इसमें और एक चम्मच जीरा। दोस्तों जीरे की मात्रा हमेशा भाजी में ज़्यादा ही डालना, ताकि हमारी भाजी बहुत टेस्टी लगेगी। और प्याज, दो प्याज काटे हैं मैंने और चार से छः मेरी तेज़ वाली हरी मिर्ची है दोस्तों। इसे काट कर मैंने डाल दिया है, क्योंकि इसमें मुझे लाल मिर्ची पाउडर नहीं डालना है और हरी मिर्ची से ही हमें भाजी कभी भी बनाना चाहिए ताकि हमारी भाजी टेस्टी लगे। और एक आलू मैंने बारीक बारीक पतली पतली काट ली है और टमाटर भी बारीक बारीक काट लिया है और कर दिया है इसमें मिक्स। दो मिनट हमें आलू और टमाटर और साथ में आधा कटोरी मेरे मटर है। इन्हें हमें लगभग थोड़ा सा सॉफ्ट होते तक भून लेना है और उसके बाद में हमें डाल देना है मेथी की भाजी। जो हमने मेथी की भाजी पहले ही धुल कर काट के रख दिया था, क्योंकि इसमें ज़्यादा पानी न रहे और चिपचिपी न बने, क्योंकि भाजियाँ कभी भी अगर खिली खिली बनती है तो खाने में बहुत टेस्टी लगती है और साथ में दिखती भी है। अगर हम लोग तुरंत काट कर अगर भाजी बनाते हैं तो उसमें बहुत ही मतलब चिपचिपी सी बनती है, तो वो फिर खाने में मज़ा नहीं आती है। अगर आपको अगर टेस्टी बनाना है और मज़ेदार अगर भाजी बनाना है कोई भी, तो आप इसी प्रकार से बनाइए दोस्तों, ज़रूर आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है। बस हमने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दिया है और बहुत कम हमने हल्दी डाल दी है दोस्तों। तो बस हल्दी से हमारा कलर आ जाता है और टेस्ट आ जाता है, इसलिए नहीं तो भाजी में हमें हल्दी नहीं भी डाले तो चल जाता है, लेकिन हमने जो आलू, प्याज और मटर डाले हैं तो उनका भी कलर हमारा दिखना चाहिए, इसलिए हमने थोड़ा सा हल्दी डाल दी है। और दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है मेथी की भाजी इस प्रकार से बनाने की। आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी दोस्तों ये रेसिपी, क्योंकि आपने कई बार तो बनाई होंगी लेकिन इस प्रकार से नहीं बनाई होंगी, ताकि हमारी भाजी एकदम खिली खिली दिखे। तो दोस्तों आप लोगों को कैसे लगी मेरी ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करिए दोस्तों। मिलते हैं अगले ऐसे ही न्यू ब्लॉग में। Thank you.